हेलो, आज हम लोग बात करेंगे मध्य प्रदेश में वन संबंधित अधिनियम की। ये जो वीडियो है काफ़ी इम्पोर्टेंट है और इम्पोर्टेंट इस वजह से है क्योंकि इससे संबंधित जो प्रश्न है वो मध्य प्रदेश प्रीलिम्स एग्ज़ाम के साथ साथ अभी जो मध्य प्रदेश में MPPSC FOREST MAINS का जो एग्ज़ाम होने जा रहा है उसके लिए भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। और मध्य प्रदेश में जो VYAPAM या ये कहा जाए कि PEB जो एग्ज़ाम कराती है उसमें भी जो है इन अधिनियमों से प्रश्न बनते हैं। तो आज का जो हमारा वीडियो है या हमारा जो लेक्चर है वो मध्य प्रदेश में वन संबंधित अधिनियम और वन संबंधित जो प्रमुख संस्थान हैं जो मध्य प्रदेश में संचालित हो रहे हैं, जिनका जो है वन संरक्षण से संबंधित कार्य हैं, हम उसके बारे में बात करेंगे। तो पहली स्लाइड में जैसा आप लोग देख रहे हो कि एक तरफ मैंने अधिनियम का नाम लिखा है और दूसरी तरफ मैंने मध्य प्रदेश में लागू होने का दिनांक लिखा है। ठीक है कि ये जो अधिनियम है वो मध्य प्रदेश में किस डेट से चल रहे हैं या किस डेट को लागू हुए हैं। तो पहला जो वन अधिनियम है आप यहाँ पे देख सकते हो 1927 का है, 1927। तो भारतीय वन अधिनियम 1927 ये मध्य प्रदेश में 1 नवंबर 1956 को लागू होता है और 1 नवंबर 1956 मध्य प्रदेश का स्थापना दिवस भी है। ओके, दूसरा है वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम 1972। ये है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम 1972। ये मध्य प्रदेश में 15 नवंबर 1974 को लागू होता है, 1974 15 नवंबर। वन संरक्षण अधिनियम 1980, FOREST कंजर्वेशन एक्ट 1980 जो है वो मध्य प्रदेश में 25 अक्टूबर 1980 को लागू होता है। कब? 25 अक्टूबर 1980 को। मध्य प्रदेश काष्ठ चिरान विनियमन अधिनियम ये उन्नीस सौ चौरासी का है। देखिए ध्यान देना है कि ये जो एक्ट है वो 1984 का है, लेकिन यह मध्य प्रदेश में 15 दिसंबर उन्नीस सौ तिरासी को ही लागू हो जाता है। ठीक है, तो एक्ट है 1984 का, लेकिन ये एक्ट, ये जो अधिनियम है वो 15 दिसंबर उन्नीस सौ तिरासी को लागू होता है। तो अधिनियम वर्ष 1984 है, लेकिन लागू होने की तिथि याद रखिए 15 दिसंबर उन्नीस सौ तिरासी। दूसरा है मध्य प्रदेश वन उपज व्यापार विनियमन अधिनियम 1969, यह मध्य प्रदेश में 1 नवंबर 1969 को लागू होता है।
दूसरा, मध्य प्रदेश तेंदुपत्ता व्यापार विनियमन अधिनियम 1964, इसकी डेट है 28 नवंबर 1964, 28 नवंबर 1964। इसके बाद मध्य प्रदेश वन भूमि शाश्वत पट्टा प्रतिसंहरण अधिनियम 1973, ये लागू होता है मध्य प्रदेश में 1 अक्टूबर 1973, 1 अक्टूबर 1973। मध्य प्रदेश लोक वानिकी अधिनियम 2001 का है और इसके लागू होने की डेट है 12 अप्रैल 2001। क्या? 12 अप्रैल 2001। देखिए, जैव विविधता अधिनियम 2002 का है, भारत में यह अधिनियम 2002 का है, लेकिन मध्य प्रदेश में यह 21 नवंबर 2014 को लागू होता है, लगभग 12 साल बाद। तो 21 नवंबर 2014 को बायोडायवर्सिटी एक्ट लागू होता है मध्य प्रदेश में, 21 नवंबर 2014 को। मध्य प्रदेश ग्राम वन नियम ये है 2015 का और मध्य प्रदेश में लागू होने की तिथि है 4 जून 2015। और 4 जून 2015 को मध्य प्रदेश संरक्षित वन नियम भी लागू होता है। तो ये दोनों की जो डेट है लागू होने की वो एक ही है, 4 जून 2015। एक मध्य प्रदेश ग्राम वन नियम 2015 और दूसरा मध्य प्रदेश संरक्षित वन नियम 2015। इसके साथ में अब हम दूसरी स्लाइड में बात करेंगे जो यहाँ पे मध्य प्रदेश में जो प्रमुख संस्थान है जो फॉरेस्ट और फॉरेस्ट कंजर्वेशन से संबंधित कार्य करते हैं या research संबंधित कार्य करते हैं उनके बारे में। तो पहला संस्थान है राष्ट्रीय वन अनुसंधान देहरादून का। अगर रीजनल ऑफिस पूछा जाए, रीजनल ऑफिस मतलब क्षेत्रीय कार्यालय, तो मेन सेंटर तो देहरादून में, लेकिन इसका एक रीजनल कार्यालय आपको जबलपुर में मिलेगा। कहाँ? Jabalpur, Madhya Pradesh. Indian Institute of Forest Management ये 1982 का संस्थान है और ये भोपाल में है, ठीक है। Indian Institute of Forest Management 1982 में इसकी स्थापना की जाती है, कहाँ पे? भोपाल में। Institute of Forest Research and Human Resource Development ये 1995 का, उन्नीस सौ पंचानवे का, ये है छिंदवाड़ा। और छिंदवाड़ा एक तरीके से और याद रखिएगा मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला। ट्रॉपिकल फॉरेस्ट research institute की बात की जाए, ये है 1988, 1988 में इसका एस्टेब्लिशमेंट होता है, इसकी स्थापना होती है और ये है जबलपुर में। कहाँ पे? जबलपुर में। मध्य प्रदेश वन विभाग की स्थापना पूछा जाए आपसे तो बताएंगे 1860, आज़ादी से बहुत पहले 1860 में ही मध्य प्रदेश वन विभाग की स्थापना की गई थी। आगे जैसे मान लें कि फॉरेस्ट मेंस अभी एग्जाम है 24 जुलाई को, इसके बाद अगर इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ से बात की जाए तो इस तरह से प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि मध्य प्रदेश में वन विभाग की स्थापना कब हुई, तो ये याद रखिए 1860, 1860। मध्य प्रदेश राज्य वन विकास निगम की स्थापना 24 जुलाई 1975 को की गई, 1975 को। तो स्टेट फॉरेस्ट डेवलपमेंट कॉरपोरेशन ये है 24 जुलाई 1975 का, 75। मध्य प्रदेश राज्य लघु वनोपज व्यापार एवं विकास सहकारी संघ का गठन 1984 में होता है, 1984 में। किसका? राज्य लघु वनोपज व्यापार एवं विकास सहकारी संघ का गठन। मध्य प्रदेश राज्य वन अनुसंधान संस्थान जबलपुर में ये 1963 में अस्तित्व में आया, मतलब ये 1963 में ये इसको स्थापित किया गया। तो राज्य वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? यह है जबलपुर में। अब कुछ और प्रमुख तथ्य हैं मध्य, मध्य प्रदेश वन से संबंधित। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जैव विविधता बोर्ड का गठन कब किया गया मध्य प्रदेश में, तो ये है 2005 का। तो बोर्ड का गठन 2005 में होता है, लेकिन बायोडाइवर्स-, बायोडायवर्सिटी एक्ट जो है 21 नवंबर 2014 का है। ओके, मध्य प्रदेश इको पर्यटन विकास बोर्ड एक जो है ऑटोनॉमस बॉडी है जिसका गठन 12 जुलाई 2005 को किया जाता है। ठीक है, 12 जुलाई 2005 को। और आपसे ये पूछा जाए कि इसका गठन जो है वो किस एक्ट के तहत किया गया है, तो उस एक्ट का नाम है Madhya Pradesh society act 1973। Madhya Pradesh society act 1973। Okay, Madhya Pradesh राज्य बांस मिशन का गठन 3 जुलाई 2013 को किया गया। कब? 3 जुलाई 2013 को। तो राष्ट्रीय बांस मिशन योजना के क्रियान्वयन के लिए ये किया गया था और डेट याद रखना है 3 जुलाई 2013। इसके साथ ग्राम वन नियम जो कि पिछली स्लाइड में हम लोग ने बात किया था, इसका आ, ये जो आता है ये 4 जून 2015 को आता है, ठीक है। और संरक्षित वन प्रबंधन नियम भी ये भी जो है वो गजट होता है 2015 4 जून। तो 4 जून 2015 के ये दोनों नियम है, एक ग्राम वन नियम 2015 और संरक्षित वन प्रबंधन नियम 2015, दोनों की डेट एक ही है, 4 जून 2015, ठीक है। लास्ट में चलते चलते हम लोग इसको ध्यान रखें कि इसके संदर्भ में संरक्षित वन प्रबंधन नियम 2015 जो कि राजपत्र में 4 जून 2015 को प्रकाशित हुआ, इसके संदर्भ में मध्य प्रदेश शासन द्वारा 1 जुलाई 2015 से, क्या 1 जुलाई 2015 से संरक्षित वनों का ग्राम वन समितियों द्वारा प्रबंधन हेतु आदेश जारी किया गया। मतलब जो ग्राम वन समितियाँ हैं वो इसका जो है मैनेजमेंट का काम करेंगी, ठीक है। और लास्ट में राज्य वन विकास अभिकरण, ठीक है, राज्य वन विकास अभिकरण स्टेट फॉरेस्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी का गठन 19 अप्रैल 2010 को किया गया। कब? 19 अप्रैल 2010, 19 अप्रैल 2010। तो ये जो कुछ इम्पोर्टेंट स्लाइड थी, कुछ फैक्ट्स थे हमारे पास जो आप लोगों से हमने शेयर किया, आने वाली परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो इनके प्रमुख बिंदुओं को याद रखिएगा। थैंक यू, धन्यवाद।